Hey everyone, welcome to NET Biology. I am Anuja and today's topic of discussion is neuroanatomy of brain. इससे पहले वाली वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं डायनसेफलॉन के बारे में, टीलेनसेफलॉन के बारे में, और ये दोनों सब डिवीजन है किसके, प्रोजेनसेफलॉन या fore brain के। तो fore brain हमने कंप्लीट कर लिया है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे mid brain के बारे में, जिसे साइंटिफिकली mesencephalon भी कहा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले mesencephalon किसी भी पार्ट्स में और किसी भी सब डिवीजन में डिवाइडेड नहीं होता है। आ, ये केवल पार्ट्स कंसिस्ट करता है और इसके दो पार्ट्स हैं आपके, क्रूज सेरेब्राई जो कि एंटीरियर पोर्शन है और टेक्टम जो कि पोस्टीरियर पोर्शन है। ठीक है, mesencephalon डिवाइड होता है पार्ट्स में, ये कोई सब डिवीजन कंसिस्ट नहीं करता है प्रोजेनसेफलॉन की तरह या रोम्बेनसेफलॉन की तरह। तो दो पार्ट्स होते हैं। जो इससे पहले वाली वीडियो थी उसमें केवल एक पार्ट के बारे में मैंने डिस्कस किया था। जो पोस्टीरियर रीजन है उसको टेक्टम कहा जाता है और ये भी किसका पार्ट होता है, mesencephalon का, और ये भी इंपॉर्टेंट है। मिडिल में भी एक पोर्शन होता है जिसे कहते हैं टेगमेंटम, लेकिन ये इतना ज़्यादा रेलेवेंट नहीं है तो इसलिए इसको डिस्कस नहीं करेंगे हम। हम केवल बात करेंगे क्रूज सेरेब्राई और टेक्टम के बारे में, जो कि इंपॉर्टेंट पार्ट है मिड mid brain की या mesencephalon की। तो ये कौन कौन से एसोसिएट स्ट्रक्चर्स को कंसिस्ट करता है इसके बारे में बात कर लेते हैं। सेरेब्रल पेडंकल्स, ये क्रूज सेरेब्राई के पोर्शंस वाले एसोसिएट स्ट्रक्चर्स है। कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, ये टेक्टम कंसिस्ट करता है। Optic lobes and auditory lobes. अब इन सारे स्ट्रक्चर्स के बारे में डिटेल में बात करेंगे कि आखिर हैं क्या और कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ पे इनका कंट्रोल होता है। ठीक है, क्योंकि हम brain की बात कर रहे हैं और brain क्या है, कंट्रोल सेंटर, सारे ऑर्गन्स पे कंट्रोल करता है, तो mid brain भी किसी ना किसी चीज़ पे कंट्रोल करता होगा। मेनली ऑप्टिक और ऑडिटरी लोब्स यहाँ पे जिक्र हुआ है। ऑप्टिक एंड ऑडिटरी लोब्स ये आपके देखने और सुनने की जो प्रोसेस होती है, इस चीज़ पे इसका फोकस मेनली होता है। मेनली ये इन दोनों चीज़ को कंट्रोल करता है। ठीक है, ये स्ट्रक्चर है आपका mid brain का। अगर इसको लॉन्गिट्यूडनली हम सेक्शन कटिंग करें brain की, या अगर हम बाहर से देखें और अगर हम सेरेब्रम वाला जो पोर्शन है उसको हटा करके देखें तो ये वाला पोर्शन हमको दिखता है। और इसमें ये जो नीचे वाला पोर्शन है ये brain स्टेम है, जो क्या है, किसका पार्ट, hind brain का, जहाँ पे आपका मेडुला ऑब्लोंगाटा वगैरह होते हैं, पॉन्स वाला रीजन ये है। और ऊपर वाला पोर्शन है आपका सेरेब्रल हेमिस्फेयर्स का और डायनसेफलॉन का। और ये वाला पोर्शन जो यहाँ पीछे साइड को है, यहाँ पे आपको पाइनियल ग्लैंड दिख रही है जो कि एपिथैलेमस का पोर्शन है, एपिथैलेमस कंसिस्ट करता है। मतलब ये जो ऊपर वाला रीजन है ये डायनसेफलॉन का है और इससे ऊपर सेरेब्रम होता है। और ये जो मिड में जो पोर्शन है ग्रीन और आपका ऑरेंज कलर का जो दिख रहा है, ये वाला रीजन है आपका mid brain. यहाँ पे जो आगे वाला पोर्शन है एंटीरियर, जिसकी हमने बात की थी क्रूज सेरेब्राई, जो कंसिस्ट करते हैं सेरेब्रल पेडंकल्स को, ये वाला रीजन वो है एंटीरियर। और पोस्टीरियर रीजन ये वाला रीजन जहाँ पे आपका superior colliculi and inferior colliculi है पाइनियल ग्लैंड के नीचे से, ये वाला पोर्शन क्या है आपका posterior portion of mid brain, जिसे हम टेक्टम कह रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है अगर हम इसको लॉन्गिट्यूडनली देखें तो। अगर हम इसकी ट्रांसवर्स कटिंग करके देखें तो हमको कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखेगा, जिसमें पोस्टीरियर रीजन है आपका टेक्टम, मिडिल वाला जो रीजन है उसको कहते हैं टेगमेंटम, जो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, और एंटीरियर वाला पोर्शन है आपका क्रूज सेरेब्राई, और ये कुछ इस तरीके से आपको दिखते हैं। इन दोनों स्ट्रक्चर्स को लेके आगे हम बात करेंगे हर एक पार्ट के बारे में, जिसके बारे में हमने एसोसिएट स्ट्रक्चर्स की बात की थी। सुपीरियर कॉलिकुलाई कुछ इस तरीके से दिखता है, इन्फीरियर कॉलिकुलाई यहाँ पे नहीं शो हो रहा है क्योंकि ये इसके नीचे से प्रेजेंट है, सुपीरियर के नीचे से प्रेजेंट है, इसलिए ये वाला पोस्टीरियर साइड और ये वाला एंटीरियर साइड। तो इन सब के बारे में बात करते हैं। ठीक है, mid brain and mesencephalon. Mesencephalon is located between fore brain and hind brain above the cerebellum. Cerebellum किसका पोर्शन है? hind brain का। और मीजेनसेफलॉन जो होता है हमने अभी तक देखा वो कहाँ लोकेटेड है? fore brain, यानी कि डायनसेफलॉन और टीलेनसेफलॉन जिसे हम सेरेब्रम कह रहे हैं उसके बाद, और hind brain से ऊपर यानी कि मिडल में। तो ये किस कहाँ पे लोकेटेड होगा? मीजेनसेफलॉन लोकेटेड होगा fore brain and hind brain के बीच में। It is associate with vision, hearing, motor control etcetera. इसके जो भी कंट्रोल सेंटर्स हैं ये इन्हीं पे है। विजन जो भी हम देखने की क्रिया करते हैं, हेयरिंग जो भी सुनने की बात करते हैं, और मोटर कंट्रोल जो स्मूथ मसल्स हैं हमारे वॉलंटरी एक्शंस जो होते हैं उन पे भी इसका कंट्रोल होता है। क्रूज सेरेब्राई की अगर हम बात करें, ये कौन सा रीजन है इसका? एंटीरियर वाला रीजन है, anterior part of mid brain. These are two symmetrical tracts of nerve fibers at the base of mid brain. Mid brain के बेस में या आपके एंटीरियर पोर्शन में अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ नर्व फाइबर्स होते हैं। नर्व फाइबर्स का मतलब है एक्सॉन्स। अगर हम नर्व सेल्स की बात करें, नर्व सेल केवल एक सेल की, नर्व मतलब पूरा group of cell, nerve cell की अगर हम बात करें, केवल एक सेल की बात करें जिसे हम न्यूरॉन्स कहते हैं, जिसे हम न्यूरॉन कहते हैं। न्यूरॉन कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे आपकी सेल बॉडी है और कुछ डेंड्राइट्स होते हैं और एक सबसे लंबा वाला जो एक्सटेंशन होता है इसका, जैसे डेंड्राइट्स हैं, ये इसके बाकी के एक्सटेंशन है जो ज़्यादा स्मॉल होते हैं, लेकिन एक लंबा वाला जो एक्सटेंशन है इसको कहते हैं हम नर्व फाइबर या एक्सॉन। ठीक है, तो यही एक्सॉन अगर हम नर्व्स को लें, मतलब बंडल ऑफ न्यूरॉन्स को लें, बहुत सारी न्यूरॉन को कलेक्ट करके लें, तो वहाँ पे आपको बहुत सारे एक्सॉन्स दिखेंगे सारी न्यूरॉन्स के, और इन एक्सॉन्स को कहेंगे हम नर्व फाइबर्स और बंडल ऑफ एक्सॉन्स। और यही कंसिस्ट करता है कौन? क्रूज सेरेब्राई, मतलब सेल बॉडी इसके पोस्टीरियर रीजन में होगी। ठीक है, The crus cerebri functions as a bridge between fore brain and hind brain. ये इन दोनों को मिलाने के लिए हेल्पफुल है, कनेक्ट करने का काम करता है fore brain को mid brain से, और वहाँ के जो भी इम्पल्सेस हैं उनको यहाँ तक, मतलब fore brain से जो भी इम्पल्सेस आए हैं उनको hind brain तक पहुँचाने का काम करता है कौन? Crus cerebri. It connects each cerebral hemisphere with the opposite half of the cerebellum. Cerebellum से सेरेब्रम को कनेक्ट करने का भी ये काम करता है। स्ट्रक्चर में अगर हम देखें तो ये वाला जो पोर्शन है ये ये एक दूसरे के सिमेट्रिकल्स हैं और ये वाला रीजन कंसिस्ट करता है नर्व फाइबर्स को और इसे कहते हैं आपका क्रूज सेरेब्राई। ये वाला region anterior portion of mid brain, ठीक है। तो स्ट्रक्चर में अगर हम देखें तो यहाँ पे क्रूज सेरेब्राई है और ये कंसिस्ट करता है नर्व फाइबर्स जिन्हें हम एक्सॉन भी कहते हैं, ठीक है, clear. Next, anterior part of mid brain जिसे हम क्रूज सेरेब्राई कह रहे हैं consist several important tracts and fibres. हमने अभी तक बात की कि ये ट्रैक्ट्स ऑफ फाइबर्स यानी एक्सॉन बंडल्स को कंसिस्ट करता है जिसे पेयर्ड एक्सॉन बंडल्स कहते हैं, और इन एक्सॉन बंडल्स को भी मतलब कलेक्टिवली इनको एक नेम दिया गया है, एक स्पेसिफिक नेम है इनका, और वो नेम क्या है? सेरेब्रल पेडंकल्स, जिसकी हमने अभी तक बात की थी एसोसिएट स्ट्रक्चर में। सेरेब्रल पेडंकल्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं? आपके एंटीरियर रीजन में, anterior part of mid brain जिसे क्रूज सेरेब्राई कहते हैं। तो ये कंसिस्ट करता है सेरेब्रल पेडंकल्स को। अगर हम एक फ्लो चार्ट के थ्रू देखें, anterior part of mid brain जो क्या है क्रूज सेरेब्राई कंसिस्ट करता है एक्सॉन बंडल्स को जिन्हें हम ट्रैक्ट्स ऑफ फाइबर्स कह सकते हैं और सिंपली ट्रैक्ट्स, और इन बंडल ऑफ एक्सॉन्स को कहते हैं सेरेब्रल पेडंकल्स, ठीक है। अब नेक्स्ट है सेरेब्रल पेडंकल्स, ये क्या होते हैं और किस लिए इंपॉर्टेंट है? Cerebral peduncles are present at the foot of mid brain. Mid brain के बेस वाले रीजन में एंटीरियरली ये प्रेजेंट होते हैं। They are responsible for smooth voluntary movements because they consist axon bundles. Smooth voluntary movements या मोटर जो भी इम्पल्सेस आ रही हैं इनको भी ये क्या करता है, इसीलिए हमने बात की थी कि mid brain रिस्पॉन्सिबल होता है मोटर रिस्पॉन्सेज के लिए भी या आपके वॉलेंट्री रिस्पॉन्सेज के लिए भी, क्योंकि ये स्मूथ वॉलेंट्री मूवमेंट्स पे क्या करता है, अपना कंट्रोल रखता है, और एक्सॉन बंडल्स होने की वजह से ये जो भी इंफॉर्मेशन सेरेब्रम से आ रही है इसे आगे प्रोसेस भी कर पाता है, ठीक है। By axons they conduct nerve impulses from motor area, जिसे हम सेरेब्रम कह रहे हैं। सेरेब्रम में आपका मोटर एरिया प्रेजेंट होता है, हमने बात की थी मोटर एरिया की, और ये कहाँ पे था, फ्रंटल लोब में मोटर एरिया प्रेजेंट था, जो कि वॉलेंट्री जो भी फंक्शंस होते हैं इन पे अपना कंट्रोल रखता है। तो जो भी एक्सॉन्स हैं, एक्सॉन बंडल्स हैं, कंसिस्ट कर रहा है सेरेब्रल पेडंकल्स, ये क्या कर पाता है, nerve impulses from the motor area इसको कहाँ तक लेके जाता है, स्पाइनल कॉर्ड एंड मेड्यूला। और उसके बाद आगे की जो प्रोसेस होगी, जो भी मोटर न्यूरॉन्स होगी, आगे पर्टिकुलर जो स्केलेटल मसल है जिसने आगे काम करना है उस तक इस, इस इम्पल्स को लेके जाएगी। Simple. Cerebral peduncles are two stalks which attach to cerebellum, uh, sorry cerebrum, uh, to the brain stem. अगर हम बात करें सेरेब्रल पेडंकल्स की तो ये कुछ स्टॉक लाइक के स्ट्रक्चर हैं, uh, आपके एक एक्सॉन बंडल्स हैं, इसलिए स्टॉक लाइक के स्ट्रक्चर्स दिखते हैं और ये अटैच करते हैं आपके सेरेबेलम को, सेरेब्रम को। सेरेब्रम कौन सा वाला पोर्शन है? जो fore brain वाला पोर्शन है वो है सेरेब्रम, और जो नीचे hind brain वाला रीजन है जो पीछे साइड को प्रेजेंट था, जो पीछे साइड को लोकेटेड रहता है, वो क्या है आपका सेरेबेलम। तो सेरेब्रम यानी कि fore brain को वो किसके साथ कनेक्ट करता है? brain स्टेम के साथ, यानी कि जिसे हम क्या कहते हैं मेड्यूला ऑब्लोंगाटा। ये नीचे वाला जो रीजन था क्योंकि ये मिड में प्रेजेंट है तो दोनों को कनेक्ट करने का काम कर रहा है। ये स्ट्रक्चर आपने, हमने पहले भी देखा था। यहाँ पे अगर बात करें ये वाला रीजन है आपका सेरेब्रल पेडंकल्स का और ये कनेक्ट कर रहा है ऊपर वाले रीजन को, सेरेब्रल हेमिस्फेयर्स को भी, और साथ साथ किसके साथ, नीचे वाला जो रीजन है brain स्टेम, इसके साथ ही कनेक्ट करने का इसको काम करता है। नेक्स्ट है tectum, posterior part of mid brain. जैसे एंटीरियर क्रूज सेरेब्राई, पोस्टीरियर क्या है tectum. This part of mid brain is responsible for auditory and visual reflexes. जो भी ऑडिटरी एंड विजुअल रिफ्लेक्सेस होते हैं, जो भी हम रिफ्लेक्स करते हैं, किसी भी आपके स्टिमुलस के अगेंस्ट में हम रिफ्लेक्स देते हैं, वो भी किसके लिए, ऑडिटरी और विजुअल रिफ्लेक्सेस, इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, टेक्टम। mid brain रिस्पॉन्सिबल है, mid brain का पोस्टीरियर रीजन टेक्टम इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। जब हमने mid brain के फंक्शंस की बात की थी तो ये रिस्पॉन्सिबल था मोटर फंक्शन के लिए, आपके विजुअल फंक्शन के लिए और ऑडिटरी फंक्शंस के लिए, ऑडिटरी रिफ्लेक्सेस के लिए। तो पहला वाला जो एंटीरियर पोर्शन है वो मोटर या भी या जो आपके जो भी स्मूथ वॉलेंट्री फंक्शंस है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, और जो पोस्टीरियर रीजन है वो विजुअल एंड आपका ऑडिटरी रिफ्लेक्सेस के लिए इंपॉर्टेंट है। The posterior part of mid brain contains several nuclei, जिसे हम क्या कहते हैं, collection of cell bodies of neurons. अब हमने न्यूरॉन्स की पहले बात की थी, एक्सॉन्स जो बंडल हैं वो कहाँ पे प्रेजेंट थे, आपके एंटीरियर वाले रीजन में, जिसे हम सेरेब्रल पेडंकल्स कह रहे थे। अब जो न्यूक्लियाई है, ये जो सेल बॉडी है, जिस तरीके से न्यूरॉन का स्ट्रक्चर होता है, ये एक्सॉन कंसिस्ट करता है और सेल बॉडी भी कंसिस्ट करता है जिसमें एक न्यूक्लियस भी होता है। तो ये वाला जो पोर्शन है इसका, सेल बॉडी वाला पोर्शन, ये पोस्टीरियरली लोकेटेड होता है mid brain में, और इस रीजन को हम क्या कहते हैं, सर, ये इसको न्यूक्लियाई कहा जाता है और इसको स्पेसिफिक नेम भी दिया गया है जिसे क्या कहते हैं, कॉलिकुलाई। ये जो न्यूक्लियाई होते हैं या जो सेल बॉडीज़ होती है नर्व सेल्स की या न्यूरॉन की, इनको एक स्पेसिफिक नेम दिया गया है जिसका नाम है colliculi. There are four type of nuclei located in tectum, या कॉलिकुलाई चार टाइप के होते हैं यहाँ पे।
Two superior colliculi and two inferior colliculi, ठीक है। जैसे हमने स्ट्रक्चर देखा था उसमें सुपीरियर भी देखा था, इन्फीरियर भी देखा था। इन्फीरियर और सुपीरियर कॉलिकुलाई कुछ नहीं है, केवल क्या है, सेल बॉडीज़ है। और इनके जो सेल बॉडीज़ हैं, इनके न्यूक्लियाई जिन्हें हम कह रहे हैं, न्यूक्लियाई को एक स्पेसिफिक नेम दे दिया गया है कॉलिकुलाई। जो सुपीरियरली प्रेजेंट होगा उसे सुपीरियर कॉलिकुलाई और जो इन्फीरियर और नीचे साइड को प्रेजेंट होगा उसको इन्फीरियर कॉलिकुलाई, ठीक है। These four colliculi together are called corpora quadrigemina. और इनको एक और स्पेसिफिक नेम, स्पेसिफिकली अगर इन चारों को ही कंबाइन में बात करें, इन चारों को कंबाइन में लें तो इन्हीं को क्या कहते हैं, कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। सुपीरियर और इन्फीरियर, दो ऊपर के सुपीरियर और दो नीचे के इन्फीरियर कॉलिकुलाई को अगर हम कंबाइनली टुगेदरली अगर लें तो ये क्या कहलाएंगे आपके कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, ठीक है। अगर इस डायग्राम में अगर हम देखें तो ये टेक्टम वाला रीजन है, यहाँ पे सुपीरियर कॉलिकुलाई है, नीचे साइड को इन्फीरियर कॉलिकुलाई होगा और इन चारों को कंबाइनली हम बोलेंगे कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, ठीक है। अब इसको अगर हम फ्लो चार्ट की तरह देखें, जैसे हमने पहले देखा था, posterior part of mid brain, इसको क्या कहते हैं, टेक्टम। टेक्टम कंसिस्ट करता है कलेक्शन ऑफ सेल बॉडीज, जिनको क्या कहा जाता है, न्यूक्लियाई कहते हैं, और दूसरे शब्दों में अगर कहें तो कॉलिकुलाई। दो टाइप के कॉलिकुलाई होते हैं, सुपीरियर एंड इंफीरियर कॉलिकुलाई, और कंबाइनली इनको कहेंगे सुपीरियर और इंफीरियर, चारों को मिलाएंगे, अगर चारों को टुगेदरली अगर हम कहें तो उनको कहेंगे कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, ठीक है। लास्ट कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना के बारे में बात कर लेते हैं, जो क्या है, चार न्यूक्लियाई का या चार कॉलिकुलाई का कलेक्शन है या कॉम्बिनेशन है। Corpora quadrigemina is the combination of four colliculi, two superior colliculi and two inferior colliculi. These colliculi exist in pairs in two regions, superior and inferior. Superior region में, ऊपर वाले रीजन में भी ये किस तरीके से लोकेटेड होते हैं, आपके पैर में होते हैं, और नीचे वाले पोर्शन में यानी कि इंफीरियर वाला भी किस में, पैर में होता है। सुपीरियर कॉलिकुलाई ये फंक्शन करते हैं as reflex centre for certain visual activities. जो ऊपर वाला रीजन है सुपीरियर कॉलिकुलाई, ये रिस्पॉन्सिबल होता है विजुअल एक्टिविटीज़ और विजुअल रिफ्लेक्सेस के लिए। जैसे आपका autonomic movement of eyes, head and neck towards the source of visual stimulus. इसके अगेंस्ट में, विजुअल स्टिमुलस के अगेंस्ट में जो हमारे ऑटोनॉमिक मूवमेंट्स होते हैं आईज, हेड और नेक के, इसके लिए इनको हम क्या कह सकते हैं, विजुअल रिफ्लेक्सेस। जैसे आपके आईलिड्स के मूवमेंट्स, आईलिड्स जो पलकें होती है ये अपने आप ही बंद हो जाती हैं। आपका अगर जो लाइट की इंटेंसिटी है वो ज़्यादा है तो उस टाइम पे अपना आप बंद हो जाती है। तो ये जो रिफ्लेक्सेस होते हैं विजुअल, इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, आपका सुपीरियर कॉलिकुलाई और mid brain, mid brain का पोस्टीरियर वाला रीजन।
Superior colliculi are also responsible for reflexes like movement of head, eye and trunks in re- response to visual stimuli. They contains optic lobe और ऑप्टिक लोब क्योंकि ये विजुअल रिफ्लेक्सेस के लिए इंपॉर्टेंट है, रिस्पॉन्सिबल है, तो ऑप्टिक लोब्स कौन कंटेन करेगा? ये सुपीरियर वाला कॉलिकुलाई, ये सुपीरियर न्यूक्लियस ऑफ, जिसे हम क्या कह रहे हैं, सेल बॉडीज ऑफ नर्व या न्यूरॉन्स, न्यूरॉन की जो सेल बॉडीज़ हैं उनको क्या कह रहे हैं, न्यूक्लियाई या आपका कॉलिकुलाई। सुपीरियर कॉलिकुलाई रिस्पॉन्सिबल है आपके विजुअल रिफ्लेक्सेस के लिए और इन्फीरियर वाला रिस्पॉन्सिबल है आपके ऑडिटरी रिफ्लेक्सेस के लिए। Inferior colliculi are responsible for auditory reflexes. It also helps in relaying impulses from the receptor of hearing, जिन्हें जहाँ पे कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं receptor of hearing, inner ear में, जहाँ पे ये रिसेप्ट करते हैं जो भी हमने सुना है टू द brain. साथ ही साथ ये और क्या काम करते हैं इन्फीरियर कॉलिकुलाई, जो भी रिसेप्टर्स ने रिसेप्ट किया है उसे कहाँ तक लेके जाते हैं, brain तक लेके जाते हैं, या, यानी कि आपके सेरेब्रम तक लेके जाते हैं। फिर आगे की प्रोसेसेस होगी। दे कंसिस्ट ऑडिटरी लोब्स, जैसे ऑप्टिक लोब्स कंसिस्ट कर रहा था कौन, सुपीरियर कॉलिकुलाई, क्योंकि ये रिस्पॉन्सिबल है विजुअल रिफ्लेक्सेस के लिए, तो वैसे ही इन्फीरियर कॉलिकुलाई भी कंटेन करता है ऑडिटरी लोब्स जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं किसके लिए, ऑडिटरी रिफ्लेक्सेस के लिए। ठीक है, स्ट्रक्चर में अगर हम देखें तो ये स्ट्रक्चर हम पहले भी देख चुके हैं। सुपीरियर कॉलिकुलाई या इन्फीरियर कॉलिकुलाई कुछ इस तरीके से प्रेजेंट होती है। यहाँ पे ये ऊपर वाला पाइनियल ग्लैंड है, सुपीरियर वाले पोर्शन में जो प्रेजेंट है वो सुपीरियर कॉलिकुलाई और नीचे जो प्रेजेंट है वो इन्फीरियर कॉलिकुलाई। ठीक है, तो इस तरीके से होता है brain का सारा फंक्शन, mid brain का सारा फंक्शन। आगे हम बात करेंगे किसके बारे में, रोम्बेनसेफलॉन और hind brain के बारे में। mid brain में केवल इतना ही है। ठीक है, तो चलिए, थैंक यू सो मच।